नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि सदाबहार को किस मौसम में grow किया जाता है, उससे ज़्यादा फूल हम किस तरीके से पा सकते हैं। तो दोस्तों, चैनल नया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। सामने रखा हुआ है सदाबहार का पौधा, पॉट में लगा हुआ है, तो काफ़ी सुंदर पौधा ये। इसे grow करने का समय मैं आप लोगों को बता दूं, जब सर्दियां आ जाएं थोड़ी-थोड़ी तो आप उसी टाइम पर आप इसे सीडलिंग्स की कर दीजिएगा। कुछ ही दिनों में ये सीडलिंग से तैयार हो जाएगा पौधा। तो आ, सर्दियों के जब सर्दियां अच्छी तरीके से आ जाएंगी तो ये पौधा अब फुल तैयार हो जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, मैंने ऐसा ही किया है। ये मेरे कुछ पहले पौधे हैं, तो इसकी आपको आप लोगों को मैं सॉइल दिखा दूँ। सॉइल भी मेरी काफ़ी, मैं इनकी समय पर अच्छी से गुड़ाई किया करता हूँ, तो सॉइल भी मेरी ठीक है। तो देखिए यहाँ पर भी देखें, ये दूसरा पौधा लगा हुआ है, तो ये भी बहुत ही सुंदर खूबसूरत पौधा है ये।
आपने पौधा नहीं लगाया तो आपने बहुत बड़ी गलती कर दी अपने गार्डन में या आप।
तो ये मैंने मेरे टेरेस गार्डन में लगाए हुए हैं। यदि आपके गार्डन में या अपने बगीचे में या टेरेस गार्डन है जो छोटे-छोटे, आपने बहुत बड़ी गलती कर दी। यदि आपने अभी तक नहीं लगाया है, इनकी सीडलिंग नहीं की है, तो आप जल्दी इसकी सीडलिंग कीजिए। आप इसके सीड अमेजन इंडिया से भी मंगा सकते हैं और इन्हें आप दुकान से भी खरीद सकते हैं। नर्सरी में आप जाएं तो वहाँ से भी आपको यह पौधे मिल जाएंगे। तो जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं, काफ़ी सुंदर पौधे देख रहे हैं हमें। अब बात करेंगे दोस्तों इन पर फूल ज़्यादा आने की और फूल कम क्यों आते हैं। तो देखिए सबसे ज़्यादा दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, क्योंकि इनमें फर्टिलाइज़र हमें किस प्रकार के देने चाहिए, तो इनसे किस तरीके से हम ज़्यादा फूल पा सकते हैं। तो देखिए मैं इनमें पंद्रह दिन में दो बार इनमें वर्मी कंपोस्ट खाद का प्रयोग करता हूँ। इसके अलावा आप इसमें बनाना पील फर्टिलाइज़र लगा सकते हैं, और आपको यदि खली बूट कहीं मिल जाए तो आपका उसका जो खाद होता है उसे भी आप एक महीने में आप एक बार लगा दें तो काफ़ी अच्छे इस पर फूल आएंगे। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, काफ़ी अच्छा सुंदर पौधा रखा हुआ है। तो इस प्रकार से आप ज़्यादा से ज़्यादा फूल पा सकते हैं।
तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ, जो बनाना पील फर्टिलाइज़र होता है उसे आप बनाइए, तो उसे आप लगा देंगे, एक बार लगाएँ पौधे में पंद्रह दिन में, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये मेरा दूसरा पौधा रखा हुआ है। तो ये काफ़ी बहुत बड़ा पौधा है ये, लंबा। देखिए मैं आप लोगों को नज़दीक से दिखाता हूँ मैं। ये मैंने इनकी जो शाखा है, मेरे इसी पौधे पर फूल नहीं आते थे, तो मैं मैंने ऐसा किया क्यों अमेज़न इंडिया से बर्मी कंपोस्ट खाद मंगाया और बनाना पील फर्टिलाइज़र इसमें लगाया और बर्मी कंपोस्ट खाद तो मुझे दस दिन के अंदर काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर किए दूँ। दोस्तों इस तरीके से आप ज़्यादा से ज़्यादा फूल पा सकते हैं। मेरे सदाबहार के पौधे पर इसी पर फूल नहीं आते थे, तो मैंने जो फर्टिलाइज़र आप लोगों को बताए हैं उसी का प्रयोग किया तो मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला। तो यदि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएँ।